Hello friends, welcome back to my channel garden and Tisha. आज फिर से नया वीडियो ले आई हूँ। उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। और मेरे चैनल में नई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन में भी प्रेस कर ले ताकि हर आने वाले नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए। तो आज कुछ हिबिस्कस प्लांट का ओवरव्यू दिखाऊंगी और कुछ थोड़ा सा Care Tips भी बताऊंगी आप लोगों को। तो यही होगा आज का वीडियो। तो प्लीज़ आप लोग एंड तक बने रहिएगा और देखते रहिएगा हिबिस्कस प्लांट। तो चलिए फ्रेंड्स, देखिए ये प्लांट्स कितनी अच्छे से ग्रो हुई है, बहुत ही हेल्दी और अच्छी ग्रोथ भी हुई है। पॉट में लगाया हुआ प्लांट है, बहुत ही हेल्दी और अच्छी ग्रोथ हुई है। सो, कैसे करके केयर किया है और क्या खाद डाला है। ये हाइब्रिड हिबिस्कस है। हाइब्रिड हिबिस्कस बहुत ही फूडी प्लांट्स है, बहुत खाना बहुत ही खाद देना पड़ता है हिबिस्कस प्लांट को जो हाइब्रिड होते हैं। तो इसमें वर्मी कंपोस्ट डाला है, इसीलिए बहुत अच्छी ग्रोथ भी हुई है और देख ही सकते हैं आप लोग कितने अच्छे ग्रोथ हुई है। और ये भी देखिए बहुत ही छोटी सी पॉट में लगाया हुआ है बिल्कुल, और बहुत ही प्यारा सा कलर है। पता नहीं मेरे <laughs> मोबाइल का सेटिंग क्या हो गया है, इसीलिए थोड़ा सा फेड कलर में आया। ऑरेंज कलर है, बहुत खूबसूरत। और यहाँ भी देखिए कुछ प्लांट्स है, तो देखिए कितनी अच्छी से फ्लावरिंग हुई है और ये फ्लावर्स भी बहुत ही खूबसूरत है। अभी शाम के टाइम है और बारिश भी हो रही है, तो फिर भी दिखा रही हूँ। तो फ़िलहाल प्लांट्स में अभी फ्लावर नहीं है क्योंकि सुबह को ही थोड़ा सा भी गुम हो जाती है, क्योंकि भगवान जी में चढ़ाने के लिए तुर के ले जाती है, इसीलिए बहुत कम है अभी। सुबह को बहुत सारे फ्लावर्स खिले हुए रहते हैं, बहुत अच्छे भी दिखते हैं। बहुत ही प्यारे प्यारे से कलेक्शन है और जितना भी प्लांट्स है इतनी अच्छे से ग्रोथ हुआ है, तो पॉट में ही लगाया हुआ प्लांट्स है। ऐसे नहीं है कि सिर्फ ज़मीन में ही लगाऊं हिबिस्कस को। जो हाई, देसी वाली है, देसी वैरायटी को आप मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, देसी हाइब्रिड वाले को भी कर सकते हैं। और ये देसी वाली है वाइट हिबिस्कस और ये है, ये भी हाइब्रिड है। तो इसका थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, इसमें थोड़ा सा माइट का भी अटैक हुआ है और कुछ आयरन की भी कमी है, इसीलिए थोड़ा सा पत्ते का कलर जो है थोड़ा सा येलो होने लगा है। तो इसमें आप आयरन को पानी में भिगो करके भी गुराई में डाल सकते हैं। तो आयरन के जो डेफिशिएंसी होते हैं वो बहुत जल्दी दूर हो जाएंगे। बहुत अच्छे से कलर है, सिंगल पपड़ी है ये, सिंगल पेटल। और ये भी देखिए कितनी अच्छे से ग्रोथ हुई है और बहुत बड़ा प्लांट हुआ है, बिल्कुल नीचे से भी करके निकल के आई है, बहुत ही अच्छा ग्रोथ हुआ है। देखिए बहुत बड़ा पॉट्स नहीं है ये, बहुत सारे फ्लावर्स भी आई हैं इसमें। देखिए कितनी कलियां आई हैं, बहुत सारे बर्ड्स खिलेंगे इसमें भी। ये भी सिंगल पेटल है। हर एक ब्रांच में बहुत सारे कलियां आई हैं। हाइब्रिड हिबिस्कस को थोड़ा सा अच्छे केयर करना चाहिए। फोर्टी प्लांट है, बिल्कुल खाना बहुत मांगता है तो खाना देना पड़ता है टाइम टू टाइम, नहीं तो ग्रो नहीं करते हैं। तो ये प्लांट को भी देखिए बहुत अच्छे से ग्रोथ हुई है, मगर आयरन की डिफिशिएंसी है, आयरन की कमी है। मैंने बताया है आयरन के लिए आप लोग क्या करें। और हल्दी पाउडर भी गुराई में डाल सकते हैं फंगस के लिए। हाइब्रिड हिबिस्कस में फंगस भी लगते हैं, इसको प्लांट कैंसर बोलते हैं, जैसे कि बूटी बूटी करके आते हैं प्लांट में बिल्कुल। तो धीरे धीरे क्या होता है, मर भी जाते हैं। अक्सर रोज़ की प्लांट में भी ऐसे होते हैं।
जितने भी हिबिस्कस है सब पॉट में ही लगाया हुआ है।
तो हल्दी पाउडर डाल सकते हैं आप लोग अगर फंगिसाइड नहीं है तो।
अभी इसको भी प्रूनिंग करना पड़ेगा।
Fungicide time to time spray करना होता है हाइब्रिड हिबिस, हिबिस्कस के प्लांट को।
ये यहाँ से नीचे से यहाँ से इतना तक
तो इसको अभी प्रूनिंग करने का टाइम है, सही टाइम है। बहुत ऊंचाई तक पहुंच गया है, इसका हाइट बहुत ज़्यादा हो गया है मगर ब्रांचेस कम है।
यहाँ प्रूनिंग करना है।
तो अभी नीचे से करके प्रूनिंग करने से प्लांट और भी बुशी करके सुंदर होके खिलेंगे और भी बहुत सारे फ्लावर्स।
और इस तरफ़ कुछ बुगेनविलिया है, वो भी दिखा दूँ आप लोगों को। बहुत ही अनकॉमन कलर है ये, बहुत ही प्यारे से कलर है।
बुगेनविलिया बहुत ही खूबसूरत कलर है। ये बड़ी बड़ी
देखिए, बहुत ही प्यारे से। तो अभी फ़िलहाल बुगेनविलिया का फ्लावर्स नहीं है क्योंकि प्रूनिंग कर चुकी है।
ये बहुत खूबसूरत
बिल्कुल।
है।
तो ये देखिए, येलो हुआ है कुछ बर्ड्स, ये देखिए कलिया। तो इसका भी रीजन होते हैं वही कि टाइम टू टाइम खाद देना होता है और आयरन का भी ध्यान रखना होता है और कोई पेट्स वगैरह लग गया क्या नहीं, उसका भी ध्यान रखना होता है टाइम टू टाइम।
ये देखिए
तो यही है, अगर ये सबको आप अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं तो हाइब्रिड हिबिस्कस में बहुत सारे फूल आपको मिल जाएँगे
ये येलो लीफ आयरन की कमी से हरा फूल बहुत और ये लाल कलर में बहुत।
और बहुत अच्छी भी देखती है। तो यही है मेरा आज का video. So thank you so much for watching.